जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों आज हम आप लोगों को बताएंगे class 10th English का वायरल पेपर। और दोस्तों हम बता दें कि अगर आप भी इंग्लिश में कमजोर हैं, आपको कुछ नहीं आता है और आप लोग डर रहे हैं, तो बिल्कुल भी अब आप लोगों को डरना नहीं है, क्योंकि आज का जो पेपर होने वाला है वो यही पेपर है जो आपके board exam में, फाइनल एग्जाम में 17 फरवरी को पूछा जाएगा। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आप सभी का जो इंग्लिश का पेपर है उसका एग्जाम कब होगा, 17 फरवरी को। याद रखिएगा 17 फरवरी को ये सारा क्वेश्चन पढ़ के जाइए, ए टू जेड क्वेश्चन करके आइएगा, बिल्कुल भी नहीं डरना है इंग्लिश से। और इस बार इंग्लिश में भी पंचानवे प्लस का टारगेट लेकर चलते हैं। और हम बता दें दोस्तों कि पैसेज बनाने का जो ट्रिक है वो कैसे बनाया बनाया जाता है 14 नंबर का, वो हमने आपको बता दिया है। नहीं देखे हो तो उसको देख जरूर लीजिएगा, क्योंकि बहुत आसान है, 14 नंबर फ्री में मिल जाएगा वहां से, ठीक है। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो हमारा होगा इंग्लिश का पेपर 17 फरवरी के लिए, ठीक है। जैसा कि आपके सामने दिया है, टोटल 100 पूर्णांक का दिया रहता है, ठीक है। टोटल 100 पूर्णांक का रहेगा यानी 100 नंबर का, और समय दिया रहेगा 3 घंटा 15 मिनट। और आप लोग तो डरते ही होंगे इंग्लिश से, लेकिन अब डरना बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए दोस्तों आज हम श्री गणेश करेंगे क्वेश्चन नंबर 1 से। दोस्तों अब है आपके सामने देखिए क्वेश्चन। जैसा कि आप लोगों को पता है कि टोटल सेक्शन ए में जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा। कितना रहेगा, 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिसमें से आपको 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ओएमआर सीट में भरना है। कहां भरना है, ओएमआर सीट में, ठीक है। और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 1 नंबर दिया जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन क्या है पहले उसको हम समझते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन को सही ढंग से 10 से 15 मिनट देख लीजिए और सुन लीजिए, याद हो जाएगा। अगर आपका एग्जाम फर्स्ट सिटिंग या सेकेंड सिटिंग में हो, बिल्कुल नहीं घबराना है, क्वेश्चन यही रहेगा, केवल नंबर जो है इधर का उधर रहता है बस। चलिए पहला है, Aung San Suu Kyi was jailed in. तो आप लोगों को याद रखना है, पहला का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रेंगोन। क्या हो जाएगा, Rangoon, option number B. Clear है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 2। बोला गया है कि the old woman is considered to be a, तो इसको जो है, इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ruler, rural, rural, rural prophet, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, बिल्कुल राइट आंसर होगा। याद रखिएगा सभी क्वेश्चन को एक बार पढ़ना है और आंसर याद रखना है। 17 फरवरी को झंडा लहरा के आना है इंग्लिश में। अगला क्वेश्चन है, that must belong to any culture that is true and virtual. Virtual, तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है वो हो जाएगा unity and, unity and universality, ठीक है, यूनिवर्सलिटी, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे और दोस्तों बता दें कि इस बार इंग्लिश में कमजोर से कमजोर स्टूडेंट भी अच्छा नंबर लाएगा, ठीक है। आप लोग सभी क्वेश्चन को तैयार कर लें, क्योंकि 17 फरवरी को यही क्वेश्चन और यही पेपर रहेगा, केवल आप लोगों को सही ढंग से लिख के ओएमआर सीट में आना है। 4 नंबर क्वेश्चन है, Malasa was dash when she saw Akulia's frock and face splashed with mud. तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है क्या हो जाएगा, एंग्री, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। थोड़ा इंग्लिश में देखिए पढ़ने में परेशानी होता होगा, लेकिन आप लोग अगर सही ढंग से देख लेते हैं, ठीक है, और आंसर समझ जाते हैं तो बिल्कुल सही करके आइएगा। 5 नंबर है in the town the nightingale is, तो आप लोगों को याद रखना है क्या चीज, म्यूट, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 6 दिया गया है कि a dash man is very, a dash man is very content with the few acres of potential land. तो आप लोगों को याद रखना है 6 नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, हैप्पी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हैप्पी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, greed is endless but life is not dash is from. तो आप लोगों को याद रखना है द इम्पेटी हार्ट। क्या हो जाएगा, द इम्पेटी हार्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 8 है the children were transported to dash on hearing Martha's stories. तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है ड्रीमलैंड। क्या हो जाएगा, ड्रीमलैंड, ऑप्शन नंबर डी। एक एक क्वेश्चन को सही ढंग से माइंड में सेट करके जाइएगा, 17 फरवरी को छाप के आना है। ठीक है, Munni is Halku wanted to pay the landlord after the dash season. तो इसका जो राइट आंसर होगा याद रखना है हार्वेस्टिंग। क्या हो जाएगा, हार्वेस्टिंग, ऑप्शन नंबर बी। देखिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 है कि the poor dash informed, informed the banker about the lawyers disappearance, disappearance. तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है वॉचमैन। क्या हो जाएगा, वॉचमैन, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपके सामने 11 number, the daughter performed her duties without a word of. तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या हो जाएगा, फ्रस्ट्रेशन। क्या हो जाएगा, फ्रस्ट्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है कि who wrote the stories like the garden party and the fly. तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है कैथरीन मैन्सफील्ड। क्या हो जाएगा, Katherine Mansfield, option number C. ठीक है, इंग्लिश में आपको केवल एक बार रीडिंग देना है, पढ़ लेना है और ऑप्शन याद रखना है। ठीक है, फिर देखिए कि 17 फरवरी को कैसे कमजोर से कमजोर स्टूडेंट को भी नहीं डरना है इंग्लिश में, क्योंकि पेपर आ गया है, एकदम तैयारी कर लीजिए। अगला है कि dash movement gives you a Theatrical sense of drama, तो इसका जो राइट आंसर होगा याद रखना है आप लोगों को रिपेड। क्या हो जाएगा? रैपिड, रैपिड हो जाएगा, रैपिड, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 14, mister William was burning, mister William was burning, तो आप लोगों को याद रखना है लिव्स। क्या याद रखना है? लिव्स, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 15 है कि Gillu's eyes were, Gillu's eyes were, तो आप लोगों को याद रखना है ब्लू, नहीं यानी कि गिल्लू का जो आंख था वह कैसा था? ब्लू था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने। देखिए यहां पर केवल आप लोगों को इंपोर्टेंट यही है कि क्वेश्चन को पढ़िए और ऑप्शन याद रखिए, बेटर रहेगा, और वहां पर आपको केवल लिखना है। In India the first dash was produced in 197, तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है शॉर्ट फिल्म। क्या हो जाएगा? शॉर्ट फिल्म। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 17, बोला है many senior leaders have been dash in Burma, तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है किल्ड। क्या हो जाएगा? किल्ड, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है the house of the old women is situated outside of the, तो इसका जो राइट आंसर होगा याद रखना है सिटी। क्या हो जाएगा? सिटी, ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 है दोस्तों, और क्वेश्चन नंबर 19 को बताने से पहले हम बता दें कि अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा, ताकि हम कमेंट बॉक्स को देखें तो हमको ऐसा लगना चाहिए कि आप लोग बिल्कुल तैयारी में लगे हुए हैं, ठीक है। चलिए, life is, life is bitter because it is full of, तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या हो जाएगा आप लोगों को याद रखना है ट्रबल्स। क्या हो जाएगा? ट्रबल्स। चलिए ट्रबल्स, ठीक। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 है the happy man gets dash from his kettle, तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है मिल्क। क्या हो जाएगा? मिल्क, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 है आपके सामने, Swarani and Riyaz have been written by, तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या हो जाएगा? महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा, यानी कि यहां पर कहने का मतलब है कि Swarani and Riyaz have been written by, इनके द्वारा जो स्वरानी और रिया के द्वारा जो लिखा गया है वो क्या है? महादेवी वर्मा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ेंगे। और दोस्तों आगे एक बात और बता दें कि अगर यहां पर पूरा क्वेश्चन कंप्लीट नहीं होगा तो इस क्वेश्चन छोड़ देंगे, और अगर अगला क्वेश्चन लेना चाहते हैं पूरा ए टू जेड यानी 1 से 100 तक कंप्लीट देखना चाहते हैं तो आप अपना नाम कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा, ठीक है। चलिए, Radha's friends says that Radha has dash weight, ठीक है, डैश वेट, ये वेट है मतलब वजन वाला, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या हो जाएगा? लॉस्ट। क्या हो जाएगा? Lost, option number D. Clear है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 24 है आपके सामने।
Halku wanted to have himself and his pet dog Jabra from the beating. तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है कॉल्ड। क्या याद रखना है? कॉल्ड, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है the flaming shawl, the flaming shawl looks for his. तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है क्या हो जाएगा? पेरेंट्स। क्या हो जाएगा? पेरेंट्स, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 25। बोला गया है कि हु इज चैलेंजिंग द माउंटेन, नहीं मतलब माउंटेन पर चैलेंजिंग मतलब शर्त लगा रहा है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को याद रखना है द पोर्टर। क्या हो जाएगा? द पोर्टर। तो दोस्तों उम्मीद करेंगे कि आज जो है कंप्लीट 1 से 25 तक क्वेश्चन आप लोग समझ गए होंगे। और आप लोगों को फिर से बता दें कि आप सभी का इंग्लिश का पेपर जो है वो 17 फरवरी को है। कब है? 17 फरवरी को। और 17 फरवरी को आप सभी का इंग्लिश का फाइनल पेपर होगा। और उम्मीद करेंगे ये सारा क्वेश्चन आप लोग पढ़ के जरूर जाइएगा, क्योंकि ये सारा क्वेश्चन आप लोगों को वहां पर देखने को मिलेगा, चाहे वो फर्स्ट सिटिंग हो या सेकेंड सिटिंग हो, ठीक है। तो ये सारा क्वेश्चन पढ़ लें ए टू जेड, क्योंकि अब की बार जो है सब्जेक्ट में पंचानवे प्लस का टारगेट लेके चलते हैं और देखते हैं कितने स्टूडेंट मेरे साथ हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा कितने स्टूडेंट मेरे साथ हैं जो कि सभी सब्जेक्ट का वायरल पेपर लेना चाहते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करेंगे वीडियो सारा समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन पढ़ लीजिए, शेष क्वेश्चन जो बच गया है वो अगले वीडियो में आ जाएगा। और एक बात और, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले सभी वायरल पेपर आप लोग के पास पहुंचता रहे। और आप लोग किस राज्य से हैं कमेंट करना नहीं भूलिएगा। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।